स्वागत है दोस्तों हमारे YouTube channel study tips पर। दोस्तों आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। दोस्तों आज है 28 मई 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। current affairs के सेशन पर जाने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं कि अगर आप इस इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें। उसका लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है, आप वहां जाकर टेलीग्राम चैनल से पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि एक एक जो क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से और उससे रिलेटेड जो फैक्ट बताए जाते हैं वो तो और भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। दोस्तों हम यहाँ क्या करने वाले हैं उसके बारे में चर्चा करते हैं। हम आज इंपॉर्टेंट current affairs तो करेंगे ही करेंगे, साथ के साथ एक स्टैटिक जीके का कुछ पॉइंट हम लोग डेली बेसिस पर चर्चा करेंगे। दोस्तों तो आज हम लोग स्टैटिक जीके का भी चर्चा करने वाले हैं। चलते हैं हम अपने सेशन की ओर। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है कि वर्ल्ड हंगर डे किस दिन मनाया जाता है? तो वर्ल्ड हंगर डे मनाया जाता है 28 मई को। वर्ल्ड हंगर डे किस दिन मनाया जाता है? 28 मई को। तो दोस्तों वर्ल्ड हंगर डे 28 मई को मनाया जाता है। और यहाँ पर देखिए वर्ल्ड हंगर डे यानी कि वी आर वन जो है आज इसका थीम रहा है 2021 वाला। और दोस्तों वर्ल्ड हंगर डे से जब बात आती है तो एक रैंकिंग होता है जो कि बोला जाता है ग्लोबल हंगर हंगर इंडेक्स। तो जो 2020 में जारी किया गया था ग्लोबल हंगर इंडेक्स, तो उसके अनुसार इंडिया का रैंक रहा है दोस्तों 94। इंडिया का रैंक कितना रहा है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में? 94। और 107 कंट्रीज में, 107 कंट्रीज में इसका क्या किया गया था, इसके 107 कंट्री के लिए इस इंडेक्स को जारी किया गया था। तो उसमें इंडिया का जो रैंकिंग है वो 94 है, जिससे पता चलता है कि यहाँ बहुत ही सीरियस लेवल का हंगर है, यानी कि सीरियस लेवल का यहाँ पर क्या है, भुखमरी है दोस्तों। तो ये जारी करने वाला जो, ये जो इंडेक्स जारी करता है इसको कौन सा ये संस्था जारी करता है ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसको जारी करने वाला जो संस्था है, ऑर्गेनाइजेशन है, वो है कंसर्न वर्ल्ड वाइड। कौन है दोस्तों? Concern world wide. Concern world wide, आपको इसे याद रखना है। तो सबसे पहले जो ग्लोबल हर हंगर इंडेक्स को जो जारी किया गया था वो 2006 में जारी किया गया था। और ये जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स को प्रत्येक साल के अक्टूबर मंथ में जारी किया जाता है, यानी कि 2021 वाला जो हंगर इंडेक्स आएगा इस बार अक्टूबर में आएगा, और 2020 वाला आया था जिसमें कि नाइन्टी फोर्थ रैंक था हमारे इंडिया का दोस्तों। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगले क्वेश्चन पर जाने से पहले हम लोग क्या करते हैं, मई मंथ के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs है उसका एक बार रिवीजन करते हैं दोस्तों। एक मई को क्या मनाया जाता है? इंटरनेशनल लेबर डे। आप लोगों को ये जो डे है याद कर लेना है और अभी तक आशा करता हूं कि आप अगर वीडियो को देख रहे होंगे तो याद हो गया होगा। एक मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल लेबर डे और उसी दिन मनाया जाता है दोस्तों महाराष्ट्र डे। दो मई को मनाया जाता है वर्ल्ड लाफ्टर डे यानी कि विश्व हास्य दिवस। दोस्तों ये तो इस बार दो मई को मनाया गया, लेकिन इस डे को हर साल मई के फर्स्ट संडे को मनाया जाता है। तीन मई को मनाया जाता है प्रेस फ्रीडम डे, तीन मई को मनाया जाता है प्रेस फ्रीडम डे। चार मई को कोल माइनर्स डे और international fire fighters day, world asthma day. सात मई को मनाया जाता है वर्ल्ड एथलेटिक्स डे और रविंद्रनाथ टैगोर जयंती। आठ मई को मनाया जाता है वर्ल्ड रेड क्रॉस डे। तो दोस्तों रेड क्रॉस सोसाइटी के संस्थापक कौन है, इसे आपको कमेंट में बताना है। और उसी दिन मनाया जाता है वर्ल्ड थैलेसेमिया डे। ग्यारह मई को मनाया जाता है नेशनल टेक्नोलॉजी डे। बारह मई को मनाया जाता है नेशनल इंटरनेशनल नर्स डे। पंद्रह मई को मनाया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ फैमिलीज यानी कि परिवारों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस। सत्रह मई को मनाया जाता है वर्ल्ड टेलीकम्युनिकेशन डे। सत्रह मई को world telecommunication day, world hypertension day. दो दो बार आपको केवल इसे बोल जाना है, आपको याद रहेगा दोस्तों। अट्ठारह मई को वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे और इंटरनेशनल म्यूजियम डे। और 21 मई को मनाया जाता है नेशनल एंटी टेररिज्म डे। कौन सा डे मनाया जाता है? नेशनल एंटी टेररिज्म डे और armed forces day, sorry national endangered species day इस बार 21 मई को मनाया गया था, लेकिन हर साल ये मनाया जाता है मई के थर्ड फ्राइडे में दोस्तों। और 22 मई को मनाया गया international day for biological diversity, international day for biological. दोस्तों आज है 28 मई और इससे पहले और भी कुछ इंपॉर्टेंट डेज हुए हैं दोस्तों, जैसे कि 23 मई को मनाया गया था वर्ल्ड टर्टल डे। 23 मई को मनाया गया था वर्ल्ड टर्टल डे यानी कि विश्व कछुआ दिवस। और उसी दिन 24 मई को मनाया गया था कॉमनवेल्थ डे। कौन सा डे मनाया गया था 24 मई को? 24 मई को मनाया गया था कॉमनवेल्थ डे। तो दोस्तों आपको इन सारे डेज को याद रखना है। 25 मई को कौन सा डे मनाया गया था दोस्तों? वर्ल्ड थायराइड डे और इंटरनेशनल मिसिंग चिल्ड्रेंस डे। और 28 मई को तो आज मैंने बात कर ही लिया है दोस्तों। तो आज से पहले जितने भी इंपॉर्टेंट डेज थे ये सारे के सारे मैंने यहाँ पर बता दिए हैं, आप इसे रिवीजन कर लीजिएगा, एक बार देख लीजिएगा, आपको याद रहेगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, अमेजन के नए सीईओ कौन बनेंगे दोस्तों? तो अमेजन के नए सीईओ बनेंगे एंडी जैसी। यहाँ पर ये देख रहे होंगे, ये है एंडी जैसी साहब और ये बनेंगे अमेजन के नए सीईओ। तो क्या जो अभी अमेजन के सीईओ हैं जेफ बेजोस, क्या ये अमेजन छोड़ देंगे? तो ऐसा नहीं है दोस्तों, ये बनेंगे कार्यकारी बोर्ड, यानी कि कार्यकारी बोर्ड के अध्यक्ष बनेंगे अमेजन के, ठीक है दोस्तों। पेक्का लुंडमार्क जो है ये है नोकिया के सीईओ और टिम कुक जो है एप्पल के सीईओ। बात आती है सीईओज की, तो दोस्तों हम कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के सीईओ पर भी चर्चा कर लेते हैं, जो कि हमारा स्टैटिक जीके कवर हो जाएगा उससे। ओला कैब के कौन है दोस्तों? ओला कैब के सीईओ भाविश अग्रवाल, भाविश अग्रवाल। और उबर कैब के कौन है दोस्तों? उबेर कैब के कौन है? उबेर कैब के हैं दारा खुसरो शाही, दारा खुसरो शाही, दारा खुसरो शाही। माइक्रोसॉफ्ट के कौन है दोस्तों सीईओ? माइक्रोसॉफ्ट के हैं सत्या नडेला। आपको इन सारे सीईओ को याद रखना है, एग्जामिनेशन में पूछा जाता है दोस्तों सत्या नडेला। और जैसे जैसे अपडेटेड लिस्ट आती है मैं आप लोगों के लिए वो लिस्ट अपडेट करते रहूंगा। बीएसएनएल के कौन है दोस्तों? बीएसएनएल के हैं प्रवीण कुमार पुरवार, ठीक है, प्रवीण कुमार पुरवार। और उसके बाद अलीबाबा जो कि चाइनीज कंपनी है दोस्तों, अलीबाबा इसके हैं Daniel Zhang, Daniel Zhang, Daniel Zhang. WhatsApp के कौन है दोस्तों? तो व्हाट्सएप के हैं जॉन कॉम, व्हाट्सएप के हैं जॉन, एक मिनट, व्हाट्सएप के हैं जॉन कॉम। और फेसबुक के तो सब जानते हैं मार्क जकरबर्ग और व्हाट्सएप के जॉन कॉम है दोस्तों। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन के ये सीईओज हैं, आपको इन्हें भी याद रखना है। और अमेजन के कौन सीईओ बनेंगे तो इसे हमने इस क्वेश्चन में देखा। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने कहा है कि उसके द्वारा तैयार किया हुआ वैक्सीन 12 साल तक या उससे ऊपर के बच्चों को लगाया जा सकता है? तो दोस्तों ये है फाइजर कंपनी, और फाइजर कंपनी के द्वारा बनाया गया जो वैक्सीन है ये एक अमेरिकन कंपनी है दोस्तों, अमेरिकन मल्टीनेशनल ये फार्मास्यूटिकल कंपनी है। और इसने बोला है कि मेरा मेरे द्वारा जो बनाया गया वैक्सीन है वो 12 साल या उसके ऊपर बच्चों को लगाया जा सकता है, पूरी तरह से उसके लिए वो सेफ है। तो दोस्तों बात करते हैं फाइजर की, तो ये इनके सीईओ हैं अल्बर्ट बॉर्ला, अल्बर्ट बॉर्ला। और ये इनका ये जो फाइजर है इसका जो फाउंडेशन किया गया था, इसका जो स्थापना किया गया था अठारह सौ उनचास में किया गया था, यानी कि ये बहुत पुरानी कंपनी है दोस्तों। और इसका हेडक्वार्टर है ब्रुकलिन न्यूयॉर्क में, ब्रुकलिन न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट में दोस्तों। और बात करते हैं यहाँ पर भारत बायोटेक की, तो इसके द्वारा कौन सा अभी ये भारत में ये बनाया गया है दोस्तों, वैक्सीन बनाया गया, आपको इसे कमेंट में बताना है। और ये जो डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी है इसके बारे में मैंने पिछले वीडियोज में बहुत बार चर्चा किया है कि इसका क्यों यहाँ पर डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी में क्या बनने वाला है। तो दोस्तों डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी में स्पुतनिक वी यानी कि रसिया के द्वारा बनाया गया वैक्सीन स्पुतनिक वी, इसका जो प्रोडक्शन है यहीं पर होने वाला है दोस्तों, डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी में। अगला क्वेश्चन है, सामाजिक विज्ञान में स्पेन का सर्वोच्च सम्मान किन्हें दिया गया? तो सामाजिक विज्ञान में स्पेन का सर्वोच्च सम्मान अमर्त्य सेन को दिया गया है दोस्तों, अमर्त्य सेन। तो यही देखिए अमर्त्य सेन, और आपको याद होगा कि ये अमर्त्य सेन जो है इनको उन्नीस सौ अंठानवे में नोबेल पुरस्कार नोबेल पुरस्कार मिला था दोस्तों इकोनॉमिक साइंस में, यानी कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार इनको मिल चुका है उन्नीस सौ अंठानवे में। और बात करते हैं इन्हीं को उन्नीस सौ निन्यानवे में भारत रत्न से भी नवाजा गया है, भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार होता है दोस्तों, उससे भी नवाजा गया है। इन्हीं को नेशनल ह्यूमैनिटीज मेडल भी मिला था दो हज़ार बारह में, और इनको मिला है John Skytte prize in political science दो हज़ार सत्रह में। तो इनके, इनको मिले हुए कुछ अवार्ड्स हैं, प्राइज हैं, इनको हमने यहाँ पर चर्चा किया। बात करते हैं जेन गुडवेल की, तो यहाँ पर दोस्तों जेन गुडवेल को हाल ही में टेम्पल्टन पुरस्कार मिला था, जिसका मैंने चर्चा किया हुआ है दोस्तों अपने वीडियोज में, टेम्पल्टन पुरस्कार। सुरेश मुकुंद जो है दोस्तों, सुरेश मुकुंद फर्स्ट इंडियन है, फर्स्ट इंडियन है जिसको वर्ल्ड कोरियोग्राफी के लिए अवार्ड दिया गया है दोस्तों, वर्ल्ड कोरियोग्राफी अवार्ड दिया गया है, फर्स्ट इंडियन है सुरेश मुकुंद। रमेश पोखरियाल जो है इनको कौन सा अवार्ड दिया गया है दोस्तों? तो इंटरनेशनल, इंटरनेशनल, और ये सारे अवार्ड आपको याद रखने हैं, international invincible, invincible gold award, ठीक है, इंटरनेशनल इनविंसिबल गोल्ड अवार्ड 2020 से 2021 से इन्हों इन्हें नवाजा गया है दोस्तों। तो यहाँ पर बात आती है अवार्ड्स की, तो कुछ अवार्ड्स जो कि हाल ही में बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन, बहुत सारे लोगों को दिया गया है, उसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। जो वी के पांडियन है दोस्तों, वी के पांडियन, वी के पांडियन, तो दोस्तों इन्हें एफ आई एच यानी कि federal of international hockey, international federal hockey का जो प्रेसिडेंट अवार्ड इन्हें दिया गया है, F I H president award दिया गया है दोस्तों, F I H president award दिया गया है दोस्तों। मैंने मैंने बताया था कि एफ आई एच का मेंबर अभी किसे इलेक्ट किया गया है, तो आपको इसे बताना है दोस्तों, मैंने ये अपने वीडियोज में बता, बताया हुआ हूँ दोस्तों। अगला बात आता है आ, ये क्या बोलते हैं कि, कि हॉकी इंडिया को, हॉकी इंडिया को, हॉकी इंडिया को कौन सा अवार्ड अभी मिला है दोस्तों? तो इनको मिला है eighteen Glitchich award, eighteen, eighteen Glitchich award दोस्तों। स्पाइस हेल्थ को, स्पाइस हेल्थ को कौन सा अवार्ड मिला है दोस्तों? तो स्पाइस हेल्थ को मिला है gold Steve award, gold Steve award. तो दोस्तों ये कुछ नए अवार्ड्स हैं जो कि अभी हाल ही में इनको मिला है दोस्तों, तो इसे आपको याद रखना है। गोल्ड स्टीव अवार्ड मिला है स्पाइस हेल्थ को, हॉकी इंडिया को मिला है एटीन ग्लिटिच अवार्ड दोस्तों। वीके पांडियन को एफआईएच प्रेसिडेंट अवार्ड मिला है दोस्तों। यहाँ पर मैंने सारे अवार्ड्स को क्या किए हैं, discuss किए दोस्तों। अगला क्वेश्चन है भारत के पहले रेडियो आइसोटोप रिएक्टर जो कि PPP model, public private partnership model पर आधारित है, किसके द्वारा तैयार किया जा रहा है? तो दोस्तों इनको तैयार किया जा रहा है बार्क के द्वारा, बार्क के द्वारा। और ये किसके साथ मिलकर तैयार कर रहे हैं दोस्तों? तो एनपीसीआई के साथ मिलकर तैयार किया जा रहा है। बार्क और एनपीसीआई मिलकर जो है भारत का पहला रेडियो आइसोटोप रिएक्टर तैयार करने जा रहा है दोस्तों। ये जो अब आती है बार्क के बारे में, तो बार्क के बारे में हम लोग बात करते हैं तो इसका फॉर्मेशन जो हुआ था उन्नीस सौ चौवन में हुआ था दोस्तों। इसका स्थापना उन्नीस सौ चौवन, तीन जनवरी उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। और इसके फाउंडेशन किसने किया था इसका फाउंडेशन? तो इसके फाउंडेशन करने वाले थे तो इसके होमी जहांगीर भाभा, होमी जहांगीर भाभा। और बार्क का जो हेडक्वार्टर है दोस्तों ये मुंबई में है, ट्रॉम्बे मुंबई में। बात करते हैं डीआरडीओ की, तो डीआरडीओ को जो अभी सी चीफ चीफ है दोस्तों ये है जी सतीश रेड्डी। तो आपको ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ से निकल कर आए तो मैंने बता दिया दोस्तों। द अगला क्वेश्चन है हमारा सेहत ओपीडी पोर्टल। सेहत ओपीडी पोर्टल एक वेबसाइट है, इसको किस केंद्रीय मंत्री द्वारा जारी किया गया है दोस्तों? तो सेहत ओपीडी पोर्टल को राजनाथ सिंह, जो कि अभी हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं, इसके द्वारा जारी किया गया है। रक्षा मंत्री, रक्षा मंत्री जो है राजनाथ सिंह लॉन्च्ड सेहत ओपीडी पोर्टल। उसके बाद यहाँ पर दिख रहा है आपको राम प्रसाद येसो नाइक दोस्तों, ये हमारे आयुष मंत्रालय के मिनिस्टर हैं दोस्तों। डॉक्टर हर्षवर्धन ये हेल्थ मिनिस्टर हैं, ये health and family welfare minister हैं, साइंस मिनिस्टर है दोस्तों। प्रहलाद सिंह पटेल कौन से मिनिस्टर हैं, आपको ये कमेंट में बताना है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आकांक्षा पोर्टल। आकांक्षा पोर्टल को किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा जारी किया गया है? दोस्तों आकांक्षा पोर्टल को कर्नाटक के मुख्यमंत्री द्वारा जारी किया गया है। तो कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है दोस्तों? कर्नाटक के मुख्यमंत्री जो हैं, कर्नाटक के मुख्यमंत्री हैं दोस्तों येदियुरप्पा, वी एस येदियुरप्पा। और यहाँ के जो राज्यपाल हैं दोस्तों वो हैं बैजू भाई वाला, बैजू भाई वाला। केरल के जो मुख्यमंत्री है दोस्तों पिनराई विजयन, पिनराई विजयन है। और यहाँ के जो गवर्नर हैं दोस्तों पिनराई विजयन। और यहाँ के जो गवर्नर हैं आपको इसे कमेंट में बताना है। कल मैंने इसे बताया था, बहुत ही आसान है दोस्तों, ये बार-बार डिबेट में भाग लेते रहते हैं और लोगों के चहेते भी हैं दोस्तों। बिहार के जो मुख्यमंत्री हैं वो नीतीश कुमार और यहाँ की जो गवर्नर है फागू चौहान। मध्य प्रदेश के बारे में बात करते हैं तो मध्य प्रदेश के जो सीएम है दोस्तों ये है शिवराज सिंह चौहान। और यहाँ का एडिशनल भार, अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है गवर्नर के रूप में, तो वो है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल उत्तर प्रदेश की भी गवर्नर है। ग्लोबल बायो हब किस संस्था ने लॉन्च किया है दोस्तों? ग्लोबल बायो हब को डब्ल्यू एच ओ ने लॉन्च किया है। डब्ल्यू एच ओ ने ग्लोबल बायो हब को लॉन्च किया है दोस्तों। तो ये जो ग्लोबल बायो हब है ये क्या है? तो ग्लोबल बायो हब एक ऐसा हब है दोस्तों जिसके द्वारा दुनिया भर के रेनाउंड जो लैब्स होंगे, लेबोरेटरीज होंगे, वो आपस में एक दूसरे से कनेक्ट हो पाएंगे दोस्तों, कनेक्ट हो पाएंगे, इजीली कनेक्ट हो पाएंगे, सब एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहेंगे, आपस में इंफॉर्मेशन का, टेक्नोलॉजी का आदान प्रदान कर पाएंगे दोस्तों। तो ये ग्लोबल बायो हब डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी किया गया डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जारी किया गया है दोस्तों। तो बात करते हैं डब्ल्यू एच ओ की, तो डब्ल्यू एच ओ के जो अभी हेड हैं दोस्तों, तो ये हैं टेड्रोस अधानोम साहब। यहाँ आपको दिख रहा है टेड्रोस अधानोम साहब। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है दोस्तों? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड। तो दोस्तों बात करते हैं स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। तो जो ग्लोबल बायो हब प्लेटफॉर्म को जो लॉन्च किया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा स्विट्जरलैंड गवर्नमेंट के से मिलकर ही किया जा रहा है दोस्तों। डब्ल्यू एच ओ का जो फाउंडेशन हुआ है यानी कि इसका स्थापना 7 अप्रैल 1948, आपको इसे भी याद रखना है दोस्तों। बात करते हैं इसरो की, तो इसरो के अभी चीफ हैं दोस्तों के सिवन, के सिवन। और इसका जो स्थापना हुआ था 1969 में हुआ था इसका स्थापना। बात करते हैं यूनेस्को की, तो यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है, हेडक्वार्टर है दोस्तों पेरिस में है और इसका स्थापना हुआ था 16 नवंबर 1945 को। आपको इन सारे फैक्ट्स को पूरे याद रखना है दोस्तों, क्योंकि सारे फैक्ट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पेरिस में 16 नवंबर 1945 को स्थापना स्थापना हुआ था और यूनेस्को के जो चीफ है दोस्तों अभी एंड्रो ऑद्रे अजूले हैं। कौन है? ऑद्रे अजूले, ठीक है, आपको इसे याद रखना है, ऑद्रे अजूले साहब इसके चीफ हैं अभी। और यूएनईपी की बात करते हैं यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, तो इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों नैरोबी केन्या में है। इसका हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या में है और इसके इसका जो स्थापना हुआ था 5 जून 1972 को हुआ था, 5 जून 1972 को। बात करते हैं इन इसके हेड के बारे में, तो इसके हेड हैं इंगर एंडरसन, इंगर एंडरसन। तो ये रहे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ से जो निकल कर आ रहे थे दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, देश की प्रथम महिला टेस्ट फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर कौन बनी है? तो दोस्तों देश की प्रथम महिला फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर बनी है आश्रिता ओलेटी, जो कि एयरफोर्स में स्क्वाड्रन लीडर है दोस्तों, और ये फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर बनी है। और यहाँ पर देखिए India's first women flight test engineer. आपको फर्स्ट से रिलेटेड सारे फैक्ट याद रखने होते हैं क्योंकि ये एग्जामिनर के इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं और यहीं से क्वेश्चन बन जाता है दोस्तों। तो इसीलिए आपको याद रखना है कि देश की प्रथम महिला फ्लाइट टेस्ट इंजीनियर कौन है, तो आश्रिता ओलेटी। बात करते हैं शिवांगी सिंह की, तो शिवांगी सिंह जो है दोस्तों, ये जो ये राफेल विमान को उड़ाने वाली पहली महिला पायलट है दोस्तों। एम वीर लक्ष्मी जो है दोस्तों, ये पहली महिला एम्बुलेंस ड्राइवर है। और ये जो किरण देवली है, ये एक मार्शल आर्टिस्ट है दोस्तों, जिन्होंने ये पहली महिला है जो 12 रिकॉर्ड को ब्रेक किए हुए दोस्तों, पहली महिला है दोस्तों। और अभी जब पहली महिला के बारे में बात आता है दोस्तों, तो हम लोग कुछ पहली महिलाओं के बारे में बात कर लेते हैं यहाँ पर, जो रिसेंटली अभी कुछ कीर्तिमान हासिल किए हैं। भावना कांत, जिनको कि 2021, जो कि 2021 रिपब्लिक डे में फर्स्ट भाग लेने वाली फर्स्ट महिला पायलट है दोस्तों, 2021 रिपब्लिक डे में भाग लिए थे दोस्तों, इसके झांकी में भाग लिया था दोस्तों, इसके पैरेड में भाग लिया था। बात करते हैं तो ये हो गया दोस्तों यहाँ के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। अगला क्वेश्चन है हमारा, फोर्ब्स के द्वारा जारी किए गए धनी व्यक्ति के लिस्ट में सबसे धनी व्यक्ति कौन बन गए हैं? तो दोस्तों अभी जो फोर्ब्स के द्वारा जारी किया गया है लिस्ट, उसमें सबसे धनी व्यक्ति बन गए हैं बर्नार्ड आर्नोल्ड। तो जो तो दोस्तों ये देखिए बर्नार्ड आर्नोल्ड बहुत ही बहुत ही शान से आगे बढ़ रहे हैं, क्योंकि इन्हें फर्स्ट पोजीशन मिला है दोस्तों, सबसे धनी व्यक्ति वर्ल्ड में ये बन गए हैं। तो इन, ये किस, इनको ये जो है फर्स्ट व्यक्ति बने हैं, किसको पछाड़ कर बने हैं दोस्तों? तो जेफ बेजोस को, जेफ बेजोस को, जो कि अमेजन के सीईओ हैं। और अभी अमेजन के सीईओ कौन बनने वाले हैं दोस्तों? तो एंडी जैस, एंडी जैस जो है अमेजन के सीईओ बनने वाले हैं। और फिर एलन मस्क कौन है दोस्तों? स्पाइस एक्स और टेस्ला के कंपनी के मालिक हैं। मार्क जकरबर्ग फेसबुक के मालिक है दोस्तों। तो अभी फर्स्ट के स्थान पर रहे थे बर्नार्ड आर्नोल्ड साहब, जेफ बेजोस रहे थे दूसरे और एलन मस्क रहे थे तीसरे स्थान पर। तो ये रहे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। अगला क्वेश्चन है, किस देश ने पोर्ट सिटी बिल को अनुमति दी है? पोर्ट सिटी बिल को अनुमति दी है, यानी कि अपने संसद में पोर्ट सिटी बिल को पास किया है दोस्तों। तो ये श्रीलंका का गवर्नमेंट है। यहाँ पर देखिए श्रीलंका है दोस्तों, तो श्रीलंका का जो कोस्टल एरिया होता है, यानी कि श्रीलंका का जो तटीय क्षेत्र है, वहाँ से लेकर, वहाँ से लेकर कोलंबो तक ये क्या करने वाला है, एक पोर्ट सिटी बनाने वाला है दोस्तों। इस बिल को पारित करने का किया है दोस्तों श्रीलंका के गवर्नमेंट ने। बात करते हैं श्रीलंका का, तो श्रीलंका के प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट है गोतबया राजपक्षे और यहाँ का जो प्राइम मिनिस्टर है वो है महिंदा राजपक्षे। इंडिया के हमारा प्यारा भारत, इसको तो हम लोग जानते ही हैं दोस्तों। थाईलैंड की बात आती है तो थाईलैंड का जो कैपिटल है दोस्तों वो है बैंकॉक। और कहाँ है? बैंकॉक। और यहाँ की जो करेंसी है वो है थाई बात। क्या है? थाई बात। और अगर बात करते हैं चाइना की, तो चाइना का कैपिटल है दोस्तों बीजिंग और यहाँ के जो करेंसी है वो है युआन। तो आपको यहाँ से ये इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखने हैं। इक्वाडोर के नए प्रेसिडेंट किन्हें नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों इक्वाडोर के नए प्रेसिडेंट गुलेर्मो लासो को नियुक्त किया गया है दोस्तों। ये रहे यहाँ पर गुलेर्मो लासो और इन्हें इक्वाडोर के नए प्रेसिडेंट के रूप में नियुक्त किया गया है। बात करते हैं इक्वाडोर की, तो इक्वाडोर का करेंसी है यूएस डॉलर और दोस्तों ये एक साउथ अमेरिकी कंट्री है दोस्तों इक्वाडोर। यूएस डॉलर यहाँ की करेंसी है, कैपिटल इसका क्विटो है, क्यूटो। और बात की है यहाँ पर प्रेसिडेंट की, तो गुलेर्मो लैसो है दोस्तों, गुलेर्मो लासो। और जो इक्वाडोर था दोस्तों, यहाँ का जो लैंग्वेज है, अमेरिकी कंट्री है, लेकिन यहाँ का जो ऑफिशियल लैंग्वेज है स्पेनिश है दोस्तों। क्यों? क्योंकि ये जो थे स्पेन यहाँ पर राज किया है दोस्तों, स्पेन यहाँ पर राज किया है दोस्तों बहुत दिन तक। और स्पेन से इक्वाडोर को जो फ्रीडम मिला था यानी कि आज़ादी मिली थी वो मिली थी 10 अगस्त 1809 में, 1809 में। तो दोस्तों ये हो गई इक्वाडोर के बारे में बात। तो गुलेर्मो लासो साहब जो प्रेसिडेंट बने हैं, इस इन्हें इन ये जो बने हैं लेनिन मोरेनो को रिप्लेस किया है इन्होंने, मतलब पहले जो यहाँ के प्रेसिडेंट थे लेनिन मोरेनो थे। और ये जो अल्फ्रेडो बोरेरो है दोस्तों ये इक्वाडोर के प्राइम मिनिस्टर है दोस्तों, ये सॉरी ये इक्वाडोर के वाइस प्रेसिडेंट है, वाइस प्रेसिडेंट है अल्फ्रेडो बोरेरो। तो यहाँ से हो गया वाइस प्रेसिडेंट अल्फ्रेडो बोरेरो और यहाँ से प्रेसिडेंट गुलेर्मो लासो किसको रिप्लेस किया है, लेनिन मोरेनो को। यहाँ पर देख रहे होंगे आप मार्क रूट। तो दोस्तों ये जो है ये नीदरलैंड के फर्स्ट चार बार से लगातार चार बार लगातार नीदरलैंड के ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं मार्क रूट। तो बात करते हैं नीदरलैंड की, तो नीदरलैंड का जो कैपिटल है दोस्तों वो है एम्स्टर्डम। नीदरलैंड का लैंड का कैपिटल है एम्स्टर्डम और यहाँ का जो करेंसी है दोस्तों वो है यूरो। यहाँ का करेंसी जो है यूरो। तो यहाँ तक हो गया दोस्तों हमारा इंपॉर्टेंट फैक्ट। तो दोस्तों आज रहे आज के सारे इंपॉर्टेंट current affairs हमने अपने वीडियोज में चर्चा किया दोस्तों। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। हमारे वीडियोज पर कमेंट करना ना भूलें दोस्तों, आपको क्या अच्छा लगता है क्या नहीं लगता है दोस्तों। और आप इस चैनल के, फिर से मैं बता दूं कि इस चैनल इस वीडियो के पीडीएफ को आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। आपको इसके लिए हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा, वहां से टेलीग्राम लिंक पर क्लिक करके टेलीग्राम टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से आप हमारे डेली current affairs के प्लेलिस्ट में जाकर वहां से आप डेली current affairs का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इस चैनल पर आप लोगों के लिए सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कराई जा रही है दोस्तों, आप हमारे चैनल से जुड़ना ना भूलें। धन्यवाद।